Hello guys, this is Shiksha Upadhyay. आप सभी का हमारे YouTube channel B.El.Ed course पे हार्दिक स्वागत है। गाइस, जैसा कि आप जान रहे हैं, कोरोना का जो टाइम चल रहा है ये अभी का समाप्त नहीं हुआ है। तब तक हमें अपनी फैमिली का और अपना केयर करना है और उसके साथ साथ थोड़ी बहुत पढ़ाई करनी है। तो गाइस, उसी को ध्यान में रखते हुए मैंने साइकोलॉजी का जो टर्म होता है उसमें जो सूक्ष्म अंतर होता है, माइक्रो डिफरेंस होता है, उसी के बारे में डिस्कस करने के लिए, क्योंकि कभी-कभी हम जानते हैं कि दोनों वर्ड सेम होते हैं लेकिन ऐसे नहीं हैं। कभी-कभी उसमें सूक्ष्म अंतर होता है, देखने को मिलता है और हम समझ नहीं पाते हैं और हमें लगता है कि दोनों टर्म सेम हैं, बट ऐसा नहीं है। उसमें जो डिफरेंसेस होते हैं उसको हम समझेंगे। और अगर आप लोगों को ये सेशन पसंद आएगा तो आगे भी हम इसको कंटिन्यू करेंगे। तो इसमें हम देखते हैं कि फर्स्ट वर्ड है मापन और मूल्यांकन, difference between measurement and evaluation. तो इसमें जैसे कि मापन है, मूल्यांकन है, हमें लगता है कि मापन और मूल्यांकन सेम है, बट ऐसा नहीं है। तो उसमें क्या अंतर है उसको आगे हम देखेंगे। मापन में सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये होता है कि इसका उद्देश्य अगर हमें नहीं पता है फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इसके लिए उद्देश्य की ज़रूरत नहीं होती है, या हम कह सकते हैं कि मापन के लिए उद्देश्य की आवश्यकता नहीं होती है, बट मूल्यांकन के लिए उद्देश्य की आवश्यकता होती है, क्योंकि उद्देश्य को ही प्राप्त करने के लिए हम मूल्यांकन करते हैं। और गाइज, मापन में किसी परीक्षण को लागू करने के पश्चात उत्तर के आधार पर अंक प्रदान किए जाते हैं। जैसे कि अगर हंड्रेड है या कोई भी स्कोर है तो उसमें से कितना अंक प्राप्त प्रदान करना है, तो इस तरीके से मापन में, जैसे कि अगर 200 का स्कोर है तो उसमें से 170 या 120 कितना अंक वो प्रदान किया है, इस तरीके से दिया जाता है। बट मूल्यांकन में अंक प्रदान करने के पश्चात प्राप्तांक का मूल्य निर्धारण मूल्यांकन कहलाता है। जैसे 70 प्राप्तांक के लिए यह कहना कि वह प्रथम श्रेणी या बहुत अच्छे श्रेणी का छात्र है। तो जैसे कि मापन जो होता है तो उसमें केवल अंक प्रदान किया जाता है, वह कैसा है, उसका क्लास में स्थान कैसा है, वो किस श्रेणी का है, फर्स्ट है, सेकंड है, थर्ड है या फेलियर है, तो वो मूल्यांकन के अंतर्गत आता है कि उसको किस श्रेणी के तहत रखा जाएगा, उसको उच्च में रखा जाएगा कि निम्न में रखा जाएगा कि औसत में रखा जाएगा। और गाइस, जो मापन होता है इसका जो क्षेत्र होता है वो सीमित होता है, संकुचित होता है, बट जो मूल्यांकन होता है उसका जो क्षेत्र होता है वो व्यापक होता है, ब्रॉड होता है। अब सीमित का मतलब क्या है, व्यापक का मतलब क्या है? जैसे कि मापन का क्षेत्र सीमित होता है तो इसमें किसी एक गुण या कोई एक चर का परिमाण ज्ञात किया जाता है। जैसे कि अगर हमें किसी व्यक्ति एक विशेष की या बालक की इंटरेस्ट यानी अभिरुचि का पता लगाना है कि उसकी रुचि किसमें है, तो हम मापन करेंगे केवल एक क्षेत्र में। लेकिन जो मूल्यांकन होता है वो व्यापक होता है तो इसमें कई परीक्षणों का समावेश हो सकता है। जैसे जो बहुत सारे परीक्षण किए जाते हैं, वो उसका समावेश रहेगा मूल्यांकन में। इसमें एक पक्ष या एक गुण या एक चर का मूल्यांकन नहीं किया जाता है, इसमें कई चर विद्यमान रहते हैं। जैसे व्यक्तित्व, जो पर्सनालिटी है, उसका अगर हमें इवेल्युएशन करना है तो उसके लिए अभिरुचि, अभियोग्यता व अभिवृत्ति आदि का परीक्षण किया जाएगा। तो गाइज़ जो मापन होता है वो सीमित होता है, संकुचित होता है। जो मूल्यांकन होता है यह ब्रॉड टर्म होता है, यानी विस्तृत होता है। इसमें कई चर शामिल होते हैं मूल्यांकन में और मापन में केवल एक ही चर शामिल होता है। और गाइस जो मापन होता है वह मूल्यांकन के पहले होता है, यानी अगर कोई बच्चा है वह कितना स्कोरिंग किया है, मतलब उसको किसी भी सब्जेक्ट में, तो वो जो बच्चा है या व्यक्ति विशेष है जिसका मापन या मूल्यांकन किया जाना है, तो उसको जो क्लास में अगर कोई भी एग्ज़ाम उसका कराया जा रहा है तो उसका जो इवैल्यूएशन किया जाता है तो उसका नंबर के आधार पर किया जाता है कभी-कभी। तो जो नंबर का जो टोटल आता है, जो स्कोरिंग किया जाता है, तो वो मापन हो जाता है, उस बालक का या व्यक्ति विशेष का मापन हुआ। और फिर उसके बाद जो उसको ग्रेड दिए जाते हैं कि वो फर्स्ट ग्रेड का है, सेकंड ग्रेड का, थर्ड ग्रेड का है, या फर्स्ट डिवीज़न पास हुआ है, या सेकंड डिवीज़न का या थर्ड डिवीज़न का, तो ये डिवीज़न जो निर्धारित किए जाते हैं तो मापन के आधार पर किए जाते हैं। तो जो मूल्यांकन होता है, मूल्यांकन के पहले मापन होता है, मापन के बेसिस पर मूल्यांकन किया जाता है। तो गाइज मुझे आशा है, उम्मीद है आप लोगों को आज का हमारा ये लेक्चर छोटा सा पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि वो लोग भी इसको समझ सकें, पढ़ सकें। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank you guys, thanks for watching.